नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू करे सरकार, सुदेश महतो। आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा है कि राज्य सरकार खतियान आधारित स्थानीय नीति की सिर्फ घोषणा न करे बल्कि उसे शीघ्र लागू भी करे। उन्होंने आशंका जताई है कि कहीं यह सिर्फ घोषणा न रह जाए। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री स्वयं विधानसभा में कह चुके हैं कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू नहीं की जा सकती। अब उसी सदन में उन्होंने इसे लागू करने की घोषणा भी की है। इससे भ्रांतियां उत्पन्न हुई है। सुदेश महतो ने कहा है कि जिन जिलों में जिस वर्ष अंतिम सर्वे सेटलमेंट हुआ है उस वर्ष को वहां कट ऑफ डेट मानना चाहिए। जहां उन्नीस सौ बत्तीस में अंतिम सर्वे सेटलमेंट हुआ वहां इस वर्ष तथा जहां बाद में हुआ वहां उस वर्ष का कट ऑफ डेट लागू हो। राज्य में खतियान आधारित स्थानीय नीति शीघ्र लागू हो, इस पर सरकार पर दबाव डालने के लिए सभी इक्यासी विधानसभा क्षेत्रों के कार्यकर्ता अलग अलग दिन राजभवन मार्च करेंगे। यह कार्यक्रम तेईस सितंबर से शुरू होगा। मौसम विभाग ने मंगलवार को रांची समेत बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, देवघर, गिरिडीह सहित अन्य जिलों में भी भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की चेतावनी के अनुसार सोमवार को रांची में भारी बारिश हुई है। सुबह से लेकर शाम तक रुक रुक कर रांची में मध्यम से भारी दर्जे की बारिश होती रही। रांची में सुबह साढ़े आठ बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक पैंतीस मिलीमीटर बारिश का आंकड़ा दर्ज किया गया। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई। इस अवधि में रांची में अधिकतम छब्बीस पॉइंट एक और न्यूनतम बाईस पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। सुबह और शाम में हल्की ठंड का एहसास भी हुआ है। रांची में स्कूल छोड़ने के बहाने छह साल की बच्ची का रेप। रांची के नामकुम के पलांडू में छह वर्षीय बच्ची से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। आरोपी ने इस वारदात को सोमवार की सुबह अंजाम दिया, जब बारिश की वजह से छात्रा स्कूल नहीं जा पा रही थी। आरोपी ने स्कूल छोड़ने के बहाने दुष्कर्म किया है। बच्ची ने जब विरोध किया तो आरोपी ने उसे न सिर्फ मारा पीटा बल्कि जान से मारने की धमकी भी दी। घटना के बाद छात्रा ने मामला की जानकारी परिजनों को दी। उसके बाद परिजन और ग्रामीण ने मिलकर आरोपी को पकड़ लिया। उसकी जमकर धुनाई के बाद नामकुम पुलिस के हवाले कर दिया। गिरफ्तार आरोपी का नाम पौलुस तिर्की उर्फ एडजस्ट चौबीस वर्षीय है। वह पलांडू का ही रहने वाला है। पूछताछ में आरोपी ने पुलिस के समक्ष अपना जुर्म स्वीकार कर लिया है।
देवघर में अढ़ैया मेला को लेकर भीड़, पचपन हजार श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। रिमझिम बारिश के बीच बाबा फौजदारीनाथ दरबार में भक्तों की भीड़ लगी रही। बासुकीनाथ में अढ़ैया मेला शुरू हो गया है। मंदिर प्रबंधन के अनुसार आश्विनी कृष्ण द्वितीय सोमवारी पर पचपन हजार श्रद्धालुओं ने जलार्पण किया। मंदिर पुजारी ने बाबा फौजदारीनाथ की षोडशोपचार विधि से पूजा अर्चना की। सुल्तानगंज उत्तरवाहिनी गंगा से पैदल गंगा जल लाकर भक्त भोलेनाथ का अभिषेक कर रहे हैं। पंडितों ने दूध व गंगा जल से भोलेनाथ का वैदिक मंत्रोच्चारण के बीच महादेव का अभिषेक किया। बच्चा चोर के अफवाहों से गांवों में बढ़ रहा मॉब लिंचिंग का खतरा। Jharkhand के कई जिलों के ग्रामीण क्षेत्रों में एक अफवाह तेजी से फैली है। रात के समय बच्चा चोर गिरोह घूम रहा है, सोते हुए बच्चों को दवा छिड़क कर बेहोश कर देता है, बच्चे को ले जाकर उसका किडनी निकाल लेता है। इसमें कोई सच्चाई नहीं है। इसके बावजूद अफवाह ने पलामू प्रमंडल में गांव के लोगों को परेशान कर दिया है। अनजान लोगों को बच्चा चोर की शक में गांव के लोग पकड़ ले रहे हैं, दौड़ा रहे हैं, बंधक भी बना रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं। इससे पुलिस भी परेशान है। पलामू के एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने आम लोगों से अपील की है कि अफवाह पर विश्वास ना करें। पलामू जिले के रेहला थाना क्षेत्र के भलुही झगरुआ गांव से रविवार की रात को गुजर रहे तीन लोगों को ग्रामीणों ने बच्चा चोर समझ लिया। तीनों अपनी जान बचाकर भागे। कोडरमा के गांव में लाठी डंडे लेकर पहरेदारी करती है महिलाएं। Jharkhand के कोडरमा जिले का सुदूरवर्ती प्रखंड सतगावां के कटैया पंचायत अंतर्गत बिहार की सीमा से सटे गांव आसना कोनी के ग्रामीण अब शराबियों एवं शराब कारोबारियों के खिलाफ मोर्चा संभाल लिया है। इसमें महिलाएं सबसे आगे हैं। महिलाएं लाठी डंडा लेकर गांव में पहरेदारी करती हैं और शराबियों को गांव में घुसने से रोकती हैं। इसमें स्थानीय पुलिस का लोगों को भरपूर सहयोग मिल रहा है। पुलिस के स्तर से पिछले कुछ दिनों में अवैध शराब की कई भट्टियां ध्वस्त की गई है। बताया जा रहा है कि बिहार में शराब बंद होने के बाद इस गांव में शराब बेचने वालों की बल्ले बल्ले हो गई। अब इसका दुष्प्रभाव जब आम लोगों के जीवन पर पड़ने लगा तो लोग इसके खिलाफ मुखर हो गए। धनबाद एनकाउंटर की जांच सीआईडी करेगी। Jharkhand के धनबाद जिले के सबसे चर्चित एनकाउंटर की जांच तेज गति से चल रही है। मुथूट फाइनेंस में लूट घटना के दौरान अपराधी शुभम सिंह की बैंक मोड़ इंस्पेक्टर पीके सिंह द्वारा एनकाउंटर कर दिया गया था। बता दें, जिले के बैंक मोड़ थाना क्षेत्र में 6 सितंबर को मुथूट फाइनेंस में लूट के दौरान एक डकैत के एनकाउंटर में मौत मामले में जहां जांच का जिम्मा सीआईडी को सौंपा गया, वहीं दूसरी ओर धनबाद पुलिस के वरीय अधिकारी भी जांच में जुटे हैं। इसी दौरान सोमवार को धनबाद मुख्यालय एसडीपीओ अमर कुमार पांडे अधिकारियों संग घटनास्थल पहुंचे और कई जानकारियां भी ली।
जेएससीए स्टेडियम के स्विमिंग कोच की मौत, प्रेम प्रसंग का मामला। जेएससीए स्टेडियम में स्विमिंग कोच के पद पर तैनात बादल कुमार की मंगलवार को इलाज के क्रम में मौत हो गई। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम कराने के बाद शव घर वालों को सौंप दिया। पुलिस का कहना है कि बादल कुमार एक लड़की से प्रेम करता था। लड़की ने बादल से रिश्ता रखने से मना कर दिया था तो सोमवार को बादल ने खुदकुशी करने के लिए स्टेडियम के चौथे तले से छलांग लगा दिया था। पुलिस उस लड़की को तलाश रही है जिससे बादल बातचीत करता था। एसएसपी किशोर कौशल ने पूरे मामले की जांच की जिम्मेदारी हटिया डीएसपी को दिया है। गंभीर बीमार से परेशान मरीजों से भी ठगी कर रहे साइबर ठग। साइबर ठग प्रतिदिन ठगी के लिए नए नए पैतरे आजमा रहे हैं। ठगी के इस धंधे से जुड़े देवघर के दो लोगों की हुई गिरफ्तारी के बाद पता चला है कि ये लोग अस्पताल में डॉक्टर से इलाज कराने के नाम पर भी ऑनलाइन ठगी की शुरुआत कर चुके हैं। ये ठगी गूगल एड्स के माध्यम से किया जाता था। साइबर ठग देश के विभिन्न अस्पताल का गूगल पर प्रचार निकालते हैं। इसके लिए उनके वेबसाइट को कॉपी कर फर्जी वेबसाइट तैयार करना होता है। इसके बाद गूगल सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के जरिए गूगल ऐड देकर ये फर्जी वेबसाइट और लिंक को ऊपर शेयर करते हैं। साथ ही फर्जी विज्ञापन में अस्पताल के नंबर के जगह इनका नंबर होता है। उस नंबर पर जब कोई डॉक्टर से मिलने के लिए समय लेने की बात करता है तो ये साइबर ठग अपने झांसे में लेकर विज्ञापन में दिए गए लिंक को भेजकर उसमें क्लिक करने को कहता है या फिर उन्हें कोई स्क्रीन शेयरिंग ऐप डाउनलोड करने को कहते हैं। उसके बाद बैंक खाता की जानकारी लेकर लोगों को ठगी का शिकार बनाया जाता है। Jharkhand में 1932 का खतियान कश्मीर के धारा 370 की तरह। Jharkhand में एक बार फिर 1932 के खतियान का मुद्दा उलझने लगा है। इस पर उड़ीसा स्थित मयूरभंज के पूर्व सांसद व आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष साल खान मुर्मू ने बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रह चुके गुलाम नबी आज़ाद ने कश्मीर के तमाम नेताओं और पार्टियों को ललकारा है कि अनुच्छेद 370 को वापस करने की बात अभी एक छलावा के सिवाय और कुछ भी नहीं है। कश्मीर जन के साथ धोखेबाजी है। ठीक उसी प्रकार Jharkhand में 1932 आधारित डोमिसाइल की बात करना भी झारखंडी जन के साथ एक छलावा ही है। जो इसका दावा कर रहे हैं उन्हें पहले Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा 27 नवंबर 2002 को खारिज खतियान आधारित डोमिसाइल या स्थानीयता को पहले तर्कों और तथ्यों से गलत प्रमाणित करना चाहिए।
गढ़वा में बच्चा चोर समझकर दो युवकों को रात भर बंधक बनाकर रखा। चीनिया थाना क्षेत्र के चिरका गांव में रविवार की शाम दो युवकों को गांव के कुछ ग्रामीणों ने बच्चा चोर समझकर रात भर बंधक बनाए रखा। सुबह उनके अभिभावकों के आने के बाद युवकों को छोड़ा गया। इस मामले में भुक्तभोगी चीनिया थाना क्षेत्र के परसुखाड़ गांव निवासी विकास कुमार एवं धर्मदेव कुमार सिंह ने बताया कि वे लोग रविवार की शाम चीनिया से हेताड़ कला गांव पैदल जा रहे थे, तभी सड़क किनारे खड़े आठ से दस लोगों ने उन लोगों को रोककर उनसे पूछताछ की। वह कहा कि वे लोग बच्चा चोर हैं, वे उन्हें नहीं जाने देंगे। इसके बाद ग्रामीणों ने रात भर दोनों को एक सामुदायिक भवन में बांध कर रखा। सुबह जब उनके अभिभावक आए तब उन्हें छोड़ा गया। पीड़ितों ने बताया कि ग्रामीणों में कुछ लोग शराब पीकर तथा लाठी डंडे से लैस होकर गाली गलौज भी कर रहे थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.